हेलो गाइज़ अगर आप भी एक laptop ओन करते हो, जो कि कुछ टाइम पुराना हो चुका है, कुछ ईयर्स ओल्ड हो गया है, और अब battery जो है आपको धोखा देने लग गई है कि थोड़ा सा भी नहीं चल रही है, और आप चाह रहे हो कि एक battery मैं चेंज कर लूँ तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। लेकिन इसमें भी दो चीज़ें हैं। अगर आप जेन्युइन battery चाह रहे हो सेम कंपनी की, जिस कंपनी का आपका laptop है, और आपको प्राइस से कोई फ़र्क नहीं पड़ना है, तब तो ये वीडियो किसी काम की नहीं है आपकी। लेकिन अगर आप भी मेरी तरह वैल्यू फॉर मनी आइटम ढूंढ रहे हो, क्योंकि मेरे पास भी एक laptop है डेल का, जो कि कुछ साल पुराना हो चुका है तो यही सेम प्रॉब्लम मेरे साथ भी आ रही है। और मैंने भी एक कंपनी का, जो कि डेल नहीं है, उसका मैंने मंगाया हुआ है battery, जो कि मुझे ओरिजिनल जो डेल की battery थी, उससे फिफ्टी परसेंट रेट में मिल गया है। और तो देखते हैं फिर कैसा प्रोडक्ट है, क्या होने वाला है आज की वीडियो में।
फटाफट से खोल लेते हैं बॉक्स को और ये है प्रोडक्ट, साइड में ये है बिल, इसे बाद में बात करेंगे और प्रोडक्ट निकालते हैं फटाफट से। लैब केयर कंपनी का नाम है, जैसा कि आप देख सकते हो। कुछ पॉइंट्स वगैरह यहाँ पर लिखे हुए हैं। इकोनॉमिकल, रिलायबल, एनवायरनमेंट फ्रेंडली, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। टोल फ्री ये नंबर वगैरह दे रखा है इसमें। और कंपनी जो है ना गाइज, ये मतलब ठीक ठाक है, बहुत नई भी नहीं है। साथ ही साथ इसमें मुझे सही चीज़ ये लगी, एक तो इसके सस्ते मिल रहे हैं, दूसरी चीज़ ये है कि ये आप देख सकते हो वारंटी में जो दे रहे हैं बारह महीने की वारंटी है। साथ में एक नीचे प्रोसेस यहाँ पर लिख रखी है इन्होंने, इसके बाद आप एक महीना और एक्सटेंड करा सकते हो, ठीक है। और बाकी इस बॉक्स में मतलब बिल्ड क्वालिटी वगैरह की बात की जाए, जैसे बॉक्स पैकिंग वगैरह करके जो आता है वो काफ़ी सही तरीके से दे रखा है इन्होंने। तो इसे कट कर लेते हैं, देखते हैं किस तरीके से इन्होंने अंदर रखा हुआ है। मतलब बॉक्स वगैरह ना थोड़ा जैसे मजबूत टाइप का लगता है, एक अच्छा फील जिससे आता है वैसा लग रहा है। तो इसे खोलते हैं और इसके अंदर laptop की battery तो है ही, साथ में जो इंस्ट्रक्शन मैनुअल वगैरह होते हैं वो सब के बारे में भी हम बात करेंगे। तो ये है, काफ़ी अच्छे तरीके से रखा है, आप देख सकते हो, ठीक है। अब इस बॉक्स को देख लेते हैं चारों तरफ से। तो बाकी इधर कुछ खास लिखा हुआ नहीं है। पीछे यहाँ पर आप देखो तो इन्होंने आ, कई सारे प्रोडक्ट्स के बारे में लिखा है जो ये लोग बनाते हैं। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ laptop की बैटरियाँ बना रहे हैं, काफ़ी सारी जो डिवाइसेज वगैरह हैं वो भी ये लोग बना रहे हैं, ठीक है। और अलग अलग laptop के लिए बनाते हैं। नीचे प्राइस आप देख सकते हो चौबीस सौ निन्यानवे रुपये इसमें लिखा हुआ है, पर मुझे ये पड़ा है सोलह सौ रुपये का। और उसके अलावा भी मुझे कैशबैक वगैरह मिला था, सोलह सौ निन्यानवे का मुझे पड़ा है और थोड़ा बहुत कैशबैक मिल गया था सौ रुपये, तो सोलह सौ का पड़ गया। बाकी यहाँ पर जो इधर तो कुछ भी नहीं है गाइज, बस ऐसी ही है। अब बात कर लेते हैं मेन जो कंटेंट है इसका, यानी कि battery. battery के साथ दो बुकलेट वगैरह दे रखी हैं, एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल होगी और एक देखना पड़ेगा क्या है।
तो पहले तो इसे बाहर निकाल लेते हैं हम जल्दी से। और ये है battery. देखने के हिसाब से और फील के हिसाब से तो बिल्ड क्वालिटी में सही लग रही है और बिल्कुल वही battery है जो मेरे laptop में लगती है, क्योंकि शेप उसका वैसे ही दिख रहा है। साथ में साइड में लैब केयर लिखा हुआ है और अगर वोट वगैरह की बात की जाए तो 11.1 वोल्ट की है ये, मैक्सिमम चार्ज 12.6 वोल्ट तक जाता है इसमें। बट मेन चीज़ यहाँ पर है 44 वोट आवर की battery है ये 44 वोट एम्पियर आवर जो होता है। और जो मेरे laptop की battery है वो शायद थोड़ा सा ज़्यादा है, उसके बारे में हम अभी बात करेंगे। बाकी यहाँ पर स्टिकर चिपका रखा है, इसे निकालना नहीं है हमने, नहीं तो वारंटी वॉइड हो जाएगी, ऐसा कुछ लिखा है इसने। तो देखने के हिसाब से मतलब सही है, फील वील भी अच्छा आ रहा है। अब इसको रखते हैं साइड, बात कर लेते हैं थोड़ा सा जो मिला इसके साथ। तो ये है मैनुअल, इसमें कुछ ज़्यादा लिखा हुआ नहीं है, अलग अलग लैंग्वेज में मतलब वही सब चीज़ें हैं जो हिंदी में लिख रखा है, कैसे केयर करनी है, क्या करना है, वो सब इसको साइड करो। ये है मेन चीज़, इसमें बाई बैक प्रोग्राम है गाइज। इसमें मतलब ये लोग ई वेस्ट जो है ना उसे ख़रीद भी रहे हैं। तो आप देख सकते हो अलग अलग प्राइस में अलग अलग चीज़ें के बारे में इन्होंने लिखा है। जैसे पचास रुपये वाला है, इसमें इन्होंने पावर बैंक जो दस हज़ार एम एच से ऊपर वाले हैं या बैटरियाँ ऐसा कुछ उसे ख़रीदेंगे। उसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, देख सकते हो आप ये नीचे। तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी क्योंकि ई वेस्ट को ना कम करने की तरफ को एक अच्छा स्टेप है ये। और ये बाई बैक का जो प्रोग्राम है, अगर बाय the मेरी battery ख़राब हो जाती है लैब केयर वाली, तो मैं इसको <laughs> वापस यहीं भेज भी सकता हूँ। तो ये चीज़ सही है, पचास रुपये में चली जाएगी, ठीक है ना। और इसमें ग्रीन टुमोरो वगैरह ये सब लिखा हुआ है, वेस्ट मैनेजमेंट का है पूरा सब कुछ। और इधर देखो आप, जो पेरिफेरल डिवाइसेज वगैरह हैं कंप्यूटर की, जो लैब केयर बनाता है, उसके बारे में इन्होंने थोड़ा बहुत यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट टाइप का किया है। बाकी ये है बिल, बिल आप ध्यान से देखो तो ये है सोलह सौ निन्यानवे का बिल है। सौ रुपये मुझे कैशबैक मिले थे, लगभग पंद्रह सौ निन्यानवे का पड़ गया मुझे, सोलह सौ के राउंड का ये। तो इसे भी साइड कर लेते हैं, ठीक है। अब आया मेन, ये है laptop, इसके अंदर लगी है battery ओरिजिनल वाली, इसे पहले बाहर निकालना पड़ेगा। इसको साइड खिसकाओ और दूसरे बटन को खींचते हुए इसे बाहर निकालना पड़ता है कुछ इस तरीके से, तो आसानी से battery निकल जाती है। और ये है डेल की battery, आप देख लो शेप बिल्कुल वैसा ही है और बिल्ड क्वालिटी भी मुझे मतलब वैसी ही लग रही है। कैपेसिटी यहाँ पर 48 वॉट एम्पियर आवर की है, जो मैं कह रहा था थोड़ा ज़्यादा हो सकती है। बाकी वो रेटिंग जो है वो 11.1 वोल्ट की है, जो कि मेरे वाली जो नया मैंने मंगाया है उसकी भी है। पर ये आती है तीन हज़ार की और वो मिली है मुझे पंद्रह सौ की, फिफ्टी परसेंट हो गया ना। तो वो चीज़ के हिसाब से ज़्यादा बेटर मुझे वही वाली लगी है। लेकिन फिर कंपनी का जहाँ तक बात है तो इसमें बैकअप का कैसा मिलता है मुझे कोई आइडिया नहीं, क्योंकि पहली बार ही मैंने मंगाया हुआ है, ठीक है ना। ये यहाँ पर देखो आप लैब केयर लिख रखा है इसमें। और बाकी ऐसा कुछ इसमें स्पेशल बताने लायक नहीं है। थोड़ा बहुत battery के साथ क्या करना है क्या नहीं करना है उस टाइप की चीज़ें इसने लिख के दे रखी हैं, तो लगा लेते हैं एक बार इसे, उसके बाद हम देखते हैं क्या होता है। तो ये फिट हो गया और लॉक खिसका देता हूँ, इतना ही लग रहा है अभी तो। चलो फ़िलहाल फिट तो आ चुकी है, अब देखते हैं कि प्रॉपर काम कर रही है नहीं कर रही है, ठीक है ना। laptop को थोड़ा सा इसको अवॉइड करना लुक को, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैंने यूज़ नहीं किया हुआ है, ऐसे बंद पड़ा था, थोड़ा गंदा हो गया है। तो ऑन करके देखते हैं गाइज, और ऑन तो हो गई है भाई, है ना। अब बस इसमें थोड़ा battery हो ताकि मैं दिखा पाऊँ। ये है देखो डेल की जो मैंने बाहर रखी है, ये मत समझना कि कहीं डेल वाली लगा दी है। तो अब देखते हैं बस कितना इसमें battery बची हुई है। ऑन भी हो गया, चलो फटाफट से बस एक बार जल्दी से मैं इसमें पासवर्ड एंटर करता हूँ, फिर देखते हैं कितनी इसमें battery बची हुई है और कितना बैकअप मिलने वाला है। तो ये लगभग थर्टी परसेंट के अराउंड है battery गाइज। हाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी परसेंट है battery और फोर्टी फाइव मिनट्स के करीब लिखा हुआ है। अगर ये हंड्रेड परसेंट में मुझे डेढ़ घंटा भी दे देगा ना तो मेरे लिए वो सफिशेंट है, क्योंकि मैंने हाफ रेट में battery मंगाई हुई है। तो आज की वीडियो में यही था। कैसा लगा प्रोडक्ट कमेंट करके बताना, कुछ पूछना हो तो भी कमेंट कर लेना। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना। Thank you.